Hello viewers, this is new video to start करते हैं lowering center of gravity of the body increased degree of stability and इसका reason है equilibrium has interact relation with height of center of gravity तो इसमें से जो आपका सही अंसर रहेगा वो आपको आ रहेगा कि जो असर्चन इसमें यह तो सही है बट जो यह एंड असर्चन और रिजन यह तोनों सही है इसमें तो यहां इस से रहेगा आपको है lowering center of gravity of the body increased degree of stability right equilibrium has indirect relation with height of center of gravity दोनु स्टेमें सही है next question hostile aggression provokes one to harm other physically and reason is aggression is an intent to harm another person mentally and public or physically इसमें से आपका यह आपके दुनों hostile aggression provokes one to harm other physically यह सही रहेगा और यह भी सही है और इसका जो reason aggression is an intent to harm another person mentally और physically यह भी सही है और इसका एक्राक्ट explanation भी यह ही है यह यह answers में से रहेगा A and R are true है और R जो है और R जो है वो क्राक्ट explanation है A का next question before independence there was not a single physical education college in India यह wrong है यह क्योंकि physical education college जो physical education college थे वो 1920 में open हो गया था और यह में से यह जो है वो रांग रहेगा और जो reason है only R only R is और is correctrice मर रहेगा यह जो है यह में से रहेगा यह जो है यह फोन किया था इसके प्रिस्पल थे फस्प्रिस्पल थे फस्प्रिस्पल नेक्स कुश्न को बढ़ते है परसन सफरिंग फ्रम स्माल पॉक्स शुड़ बी ऑइसलेट और आइसलेशन इसमेजर फॉर प्रिवेंशन आफ इन्वेंशन और यह दोनों सही है और जो इसका जो रिजन है यह की और एक्स्पलिनेशन है इसे रहेगा बहुत हार्ट रू जो स्माल पॉक्स से जो परसन इन्फेक्ड़ होता है उसको एक आइसलेशन में एन्जी थोड़ सेपरेट रहना चाहिए बाकी लोगों से और इसमें जो आइसलेशन हो एक मिज़र है को रोकने के लिए next for improvement of performance in long distance running continuous training is effective तो यह सही रहेगा समय और continuous method of training improves basic entrance यह दोनों सही है और बोध हर राइट और और जो यह पाट है यह क्रॉक्ट एक्प्राइशन है एक हाँ हमाई लॉंग डिस्टेंस रंणिंग की प्रफॉर्मेंस को प्राने के लिए हमें जो कांटिनुस ट्रेंडिंग होती है वह असर दायाती है और त्रेंडिंग का वहमारा बेसिक इंट्रेंस इंप्रॉब करता है नेक्स्ट T-Test is used to assess the significance of difference between two means and the reason is T-Test is method used for Interferential Statics तो इसमें जो आपको सही रहेगा दोनों सही रहेंगे और जो सुर्शन भी सही रहेगा और रिजन भी सही रहेगा और जो रिजन है इसका correct explanation है एक ही lean body mass is the amount of body weight excluding body fat ये सही रहेगा body composition involves component with which human body is formed दोनों सही रहेंगे और इसमें a and r are true but r is not the correct explanation of a next question management involves organizing administering and supervising the work and his involvement is half done तो ये दोनों सही रहेंगे और r जो है वो correct explanation नहीं है but ये दोनों true है चाहिए next arrange the following events in chronological order तो पहले जो आपके YMCA college तो पृए हम जोदाइ महीच कोले फॉन से दो शनने हीम है और उसके बाद 1957 में इनकी काली लि setzt मई क्लेए फेटल जोड़ाब खलिए tuём में ये फॉन ओपन होँहा थो उसके बाद युकर उससे चुदिस, सबसक्राद चुज सराधी लोगाया ओने दोजिए। यह आपको से रहे है और यह दा फॉलिंग बोडी पार्स इन डिसेंडिंग और तो डिसेंडिंग और की बात की गई है तो पहले टो पहले धिसेंडिंग और की बात की है थी तो पहले पहले सेल की फॉर्मिशन होती है तिस्यू बनता है और फिर और उसके बाद और अर्गन और फिर्वाद पुरी बार इस्टेम इंटा जो अगर असेंडिक आउडर महा होता है यहां परदेशंदिंग आटर पुछा गया है यह बिल्कुल सही रहेगा नेक्स्ट अरे दर फॉलिंग फेज आफ टेक आफ इन प्रॉपर सीक्वेंस तो अबसर्प्शन एक्टिव स्टेचिंग टेक आफ फिर तच्डाउन तो इसमें पहले तच्डाउन आएगा उसके बाद अबसर्प्शन फिर अक्टिव स्टेचिंग एक्टिव स्टेचिंग फिर स्के बाद टेक आफ तो यह से रहेगा आप देख लीजिए इसको बाद नेक्स्ट तो यह फॉलिंग इन क्रॉप्ट स्टिक्वेंस फॉर स्किल लर्निंग स्किल लर्निंग की बात की गई है तो पहले आपकी जो प्रेंटेशन स्टेज होगी वह आएगी उसके बाद कोगनेटिव स्टेज बतलब अक्री लर्निंग की स्टेज आएगी मेंटल लर्निंग उसके बाद आपका एसोशेट्री फिर आएगा और फिर आपका आएगा आटोमेटाइजेशन स्टेज और यह बिल्कुल सही रहेगा उसके कॉर्डिंग नेक्स्सक्राइब . फॉर्स्सटेट मैसिद स्टेट्री रॉंड shipment वर्म और सरी बाद करेंगी फॉर्स्टेट आएगा यहाँ पर तो तो पहले आर फिर आई फिर कंप्रेशन और फिर राई सी राइस राइस कंप्रेशन और अलेवेशन तो यह बिल्कुल से रहे गए यहां पर फास्ट्रेड मेथल किसी का भी योग या तर यही रहता है खासकर कि स्पोर्ट्स इंजरी में अलेक्स कोशन और अधर फालिंग फिरणिशन पाड़ी के से पिर दिनक्रिश के बाद प्री कंप्रेशन फिर कंप्रेशन फेश फिर कंप्रेशन फिर जाने की recovery के related यह हता है तो यह से रहेगा आपका और यह दा फॉलिंग फेजिस आफ रिसर्च इन क्रेक्ट सीक्वेंस तो तो से पहले data collect किया जाता है उसके फिर बाज फिर data का analyze होता है बुलियंकर जानीगी checking होती data घी उसके बाद drawing conclusion जो निशकर्ष निका लिए आते हैं और लास्ट में जो आपका आएगा testing hypothesis he said a recording next question array the falling test in chronological order in respect to the of their old origination physical fitness physical fitness के पाद motor fitness फिर health related fitness फिर मोटर अधिक्विल्टी तो यह पूरा sequence असे रहाएगा असे रहाएगा फर्स सेंड थर्ड और फॉर्थ next question array the following steps for managing a sports program तो सबसे पहले प्लैन किया जाता है फिर बजट बनाए जाता है बजट के बाद फिर स्टाफिंग और रोज के बाद डारेक्टिंग तो इंगल से रहेगा next question match list first list second and the correct answers from the quotes given below educational system educational gymnastics जो थे जो थे अज़ोगेशनल जीमनास्टिक्स जो था वह आपका आपका शुरू होगा था स्ट्वीडन में। फिर उसके बाद टवर टर्ल मूंड जो थी वह जर्मळी में स्टाड़ होई थी. और फिर गलाड़िटोरल कॉंभैट्स वह रो में शूर्वाद होई थी . रो में हुआ करते हैं गलाड़िटोरल कॉंभैट्स . eat दोप। तो इसके बड़ी एंसर सहे रहेगा आपका यहां पर भी यह लिस्ट दी गई है तो इसमें जो एरोटा दी गई है एरोटा आपकी हेगी फरस्स आर्ट्री टू लीव हट इसके कोटिंर और फिर परम getir formally बीम प्रिंग जो अक्षैनेटरी ब्लड तूहर फ्रम लंग उसके बार फिर यॡज हेगे रहींCs कोटिंर custard ब्लड लाती है हर्ट से और इसके बाद कॉर्णरे आर्टरी जो आपकी है वो स्प्लाइज आउक्सिजिजिनेटिट ब्लड टू हर्ट मसल्स यह से रहेगा इसके कोर्डिंग यह बिल्कुल से रहेगा फोर्स आफ ग्रैविटी जो आपका है वो आपका रहेगा रहेगा फ्रीफाल से उसके बाद फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो स्टैविल्टी से रहेगा और फिर ब्यांड फोर्स जो है वो फ्लोटिंग से रहेट करेगी और फिर एलास्टी फोर्स है वो रिबाउन से रहेट करेगी तो इसका यह आँचार रहेगा बिल्कुल तो यह थैंक्स फ़ वाचिंग तो सुब्सक्राइब और वीडियो जय हैं जय बारक झाल